हेलो बच्चों कैसे हो आप सब आज अपनी स्टार्ड करते हैं आरबेसी बोर्ड चैप्टर वाइज पीवाइक्यू सिरीज में चैप्टर नमबर 9 एमीन्स तो देखो यह चैप्टर जो है इसमें से काफी की रिपीटेटिंग कोशन से एक चीज आप यह याद रखें वीडियो से पहले और एक 2018 से लेकर 21 तक जो बीच में सेलेबस लगता था उसमें बहुत सारे लगते एक्स्ट्रा टॉपिक हुआ करते तो इस वजह से वह कुक्षिंट्स नहीं करवाय कि recipes थे इत्रो बैंजीन कीन और सायनाइभ नाइट्रायल यह सब टॉपिक सामिल थे तो जो इक एम हैं मैंने नहीं कोशन सामिल किया हैं तो करते बूर्ड एक्जाम 2013 से सबसे पहला कुश्चन है इडेंटिफाइए एक्स और फॉलोइंग रियक्षन सिक्वेंस और ऑल्सो राइट दा नेम ऑफ टू रियक्षन इन्वाल तो देखो एक एमाइड दे रखा है और फिर ब्रोमीन और सोडियम हाइड्रोकसाइड की प्रोमाइड डिग्रेडेशन रियक्षन और यह दूसरी वाली रियक्षन है कार्बिल एमाइड रियक्षन तो देखो पहले वाली में क्या होगा एमाइड ब्रोमीन और एन्योच के साथ रियक्षन करके एमीन बनाता है क्या बनाता है एमीन एमाइड से एमीन बनता है इसे Hoffman Bromide Degradation क्यों कहते हैं क्योंकि Amide में जितने Carbon होंगे Amine में उससे A Carbon कम होगा क्योंकि ये CO जो है वो CO2 के Form में निकल जाएगा फिर इसकी Reaction अपनको CHCl3 और QOH के साथ करवानी है तो ये है Carbyl Amine Reaction कौन सी है Carbyl Amine Reaction इसे Isocyanide Test भी कहते हैं ये Reaction सिफ 1 degree Amine चाहे वो Aromatic हो चाहे Eliphatic वो देते हैं इसमें 1 degree Amine की Reaction Chloroform और QOH के साथ करवाते हैं तो देखो ये 3 KCL निकल जाएंगे ठीक है 3 OH के साथ अपने जो होते है 3 H 2 H इदर के एक H इदर का 3 H 2 O बना लेगा और फिर R N और C बन जाएगा क्योंकि इसमें Isocyanide बनता है उसकी Smell बहुत ऐसे बदबुदार सी Smell होती है इससे Isocyanide टेस्ट भी कहते हैं और ये 1 degree Amine के टेस्टिंग में यूज करते है 2 degree और 3 degree Amine ये नहीं देते है Next Question है Alkyl Amine जो होता है वो ज़्यादा basic होता है Ammonia से क्यों तो देखो ये है Alkyl Amine और ये H प्लस के साथ रियक कर रहा है और लॉन पेयर डोनेट कर रहा है और उससे ये बनता है और ये है Ammonia और उससे ये बनता है अब Alkyl Amine ज़्यादा basic क्यों है उसके दो कारण है पहला कारण देखो ये Alkyl Amine में जो ये ग्रूप लगावा है ये प्लस आई ग्रूप है और प्लस आई ग्रूप क्या करते है सामने की तरफ इलोक्टरॉन पुस करते है इससे ये लॉन पेयर डोनेशन के लिए और ज़्यादा अविलेबल होंगे आइसा कोई ग्रूप अमॉनिया में नहीं है इसमें दिखो दोनों में ही पॉजेटिव चार्ज एक स्पिसीज बन रही है तो आर का कौन सा ग्रूप होता है प्लस आई ग्रूप जो हमें सा पॉजेटिव चार्ज को इस्टेबल बनाते है तो ये इसके compare में ज़्यादा stable भी है तो ये दोनों कारण next है हिंसबर्ग reagent का formula लिखना है तो benzene sulfonyl chloride C6H5SO2Cl benzene sulfonyl chloride जो है वो हिंसबर्ग reagent है तीक है next है basicity of वो कह रहा है कि trimethylamine methyl amine से ज़्यादा basic होना चाहिए लेकिन होता नहीं है क्यों कम basic क्यों है तो देखो अगर plus eye effect के हिसाब से जो से कि अभी अपने उपर पड़ा तो इसमें एक plus आई है इसमें तो बिचारे में तीन plus आई है उस हिसाब से ज़्यादा basic होना चाहिए था लेकिन actual में क्या होता है कि आप ऐसे समझजिए कि ये nitrogen है और यहाँ पर तीन methyl group जुड़े हैं और यह methyl group जो होता है वो क्या करता है चारों तरफ से इसको cover कर लेता है ठीक है मतलब जितने bulky group होंगे उतनी ही ये space cover होगी इसे कहते है hysteric hindrance hysteric hindrance बड़े group की वज़े से उता है वो हर reaction को क्या करता है रोकता हिये तो तो due to three bulky group in CS3 haul thrice N more hysteric hindrance अकर और it decrease elokton donation nature जिसकी वज़े से BCCT गढ़ती है next अपने question है कि CS3 CONS2 ये amide compound है उसकी gives a compound X वो एक compound X देता है कब जब उसकी reaction कराई जाती है LILH4 से अब देखो LILH4 basically क्या होता है reducing agent होता है तो वो क्या करेगा देखो यहां पर H, H, H देगा तो यह H2O के form में निकल जाएगा और यहां 2H जोड देगा तो CS3, CH2, NS2 बन जाएगा एमाइट से क्या बन जाएगा amine एक चीज़ याद रखे होफ्टमें डिग्रेडेशन वाली reaction में भी amine से amine बनता था इसमें भी बनता है लेकिन इसमें amine एक कम कार्बन की बनता है इसमें बरबबर कारबन की बनेगा इसमें दो कारबन है तो इसमें वी दो कार्बन आगे चलते हैं फिर which gives a fall smelling compound Y on hitting with CHCl3, यह अभी अपने देखाता है, amine जो होता है CHCl3 और KOH के साथ में isocyanide reaction देता है, तो isocyanide बनेगा जिसकी वज़े से तो compound X तो है यह और compound Y है, यह next है, give the equation of diagotization, diagotization basically benzene diogenium chloride बनाने की reaction है, जिसमें aniline की reaction, aniline कहते हैं जिसमें aromatic amine कह सकते हैं, ठीक है, इसकी reaction NaNo2 और 2HCl के साथ कराते हैं तो benzene diagotization chloride बनता है एक चीज़ याद रखे, अगर आपको exam में कहें कि aniline की reaction HNO2 के साथ लिखो, तो अब भी अपन को यही reaction लिखनी है, क्योंकि HNO2 जो होता है, इन दोनों की reaction से बनता है, ठीक है, यह याद रखेगा Next है, write the coupling reaction of benzene diagionium chloride with phenol, तो देखो coupling reaction एकदम simple सी होती है, जो benzene diagionium chloride होता है, वो ऐसे aromatic compound के hydrogen और इसका CL ऐसे निकल जाता है और फिर यह जूट जाएगा compound बन जाएगा, तो coupling reaction कहते हैं, एक benzene diagionium chloride की phenol के साथ दे रखिए, ऐसी कैसी aniline के साथ भी दे रखिए, उसमें इस तरफ Ns2 होगा, तो इधर Ns2 लग जाएगा, बाक्की तो same pattern से होता है इसका नाम क्या है, पेरा hydroxy azobenzene, जो की orange कलर की डाई है, next है, कि aliphatic amine की HNO2 के साथ reaction लिको aromatic amine की HNO2 के साथ लिको अब देखो, HNO2 nitrous acid होता है मैंने अब भी बताया, HNO2 कभी भी stable नहीं होता, तो उसे जब भी reaction करवानी होती तो आप reaction किसे कराते है NNO2 red CL के साथ अब एक बार दोनों से reaction से same तरह की चीज़ा बनती है इसमें बनता RN2 CL alkyl agonium chloride और इसमें benzone diagonium chloride इसमें alkyl dagonium chloride इसमें benzone diagonium chloride लेकिन benzone diagonium chloride стable होता है, तो जब aromatic amine HNO2 के साथ या इसके साथ reaction देता है तो benzene diagonium chloride banata है लेकिन aliphatic amine जब देता है तो पहले तो ये बनता है लेकिन ये unstable होता है, तो ये जल्दी किसमें convert हो जाता है alcohol में अगर direct अपन को सिफ एक ही पूस्ता कि amine की reaction अपने hno2 के साथ reaction लिखो तो अपन ऐसे भी याद रख सकते हैं यह h2o जो hno2 में जो होगा इसको अपन ऐसे याद रख लेते हैं hono ठीक है तो यह h2o निकल जाएगा यह फिर no2 निकल जाएगा और क्या बन जाएगा roh बन जाएगा मैंने यह लंबी वाली क्यों लिखी ताकि यह पता चले कि दोनों same pattern से होती है यह भी बनता है और यह देखो same भी बन रहा है लेकिन यह unstable होने की वज़े से आगे hydrolyse होके alcohol दे देता है जबकि यह नहीं देगा next है hopmine bromide degradation reaction उपर अपन कर चुके है वही वापस है next है iupc name लिखने हैं तो iupc name एकदम simple से होते हैं amines के alcanamine alkane लिखकर पीछे amine लगा देना है ठीक है जो अपने two degree और three degree amine होते हैं उसमें substitute के नाम NN लगा के लिखने होते हैं यह three degree amine है क्योंकि इसमें तीन alkal group जुड़े हो है अब इसमें से जो सबसे बड़ा group होगा वह principal chain हो जाएगा चार carbon का है तो butane 1 amine हो गया ठीक है अब यह दो क्या लगे हो है substitute दो नाइट्रोजन पे लगे हो है तो N, N diethyl butane 1 amine हो जाएगा next है what happen when benzene diagene chloride react with ki तो एकदम simple सी है benzene diagene chloride लिया ki i के साथ reaction कराएंगे तो क्या बन जाएगा iodo benzene बन जाएगा KCL निकल जाएगा N2 निकल जाएगा C6H5N बन गया next है arrange according to basic nature अपन को इन तीनों को basic nature से arrange करना है तो देखो यह ammonia है यह अपने alkinamine है और यह अपने aromatic amine है ammonia में भी nitrogen पे lawn pair होता है इसमें भी lawn pair है इसमें भी lawn pair है लेकिन aniline के case में यह lawn pair जो है regionance में participate करेंगे इस वज़े से कम available हो जाएंगे और यही वज़े है कि aniline ammonia के compare में क्या होती है कम basic होती है और alkinamine में यह group कैसा होता है plus i group जो क्या करता है elokton को और push करता है तो ज़्यादा availability होगी तो सबसे ज़्यादा alkinamine होते है उसके बाद ammonia और सबसे कम होती है aromatic amine ऐसे question में अगर time हो तो आपको पास C6H5NS2 का regionance भी बना सकते है मैंने आगे किसी question में बनाए होगा वहाँ समझा दूँगा next है what do you mean by ammonolysis of alkyl halide in chemical reaction एकदम simple सा देको ammonia लेना है इसकी reaction alkyl halide से करानी है तो यह 1X और 1 hydrogen HX बना लेगा और R इदर लग जाएगा rns2 फिर rx के साथ reaction करेगी 1H और 1X निकल जाएगा r2nh फिर react करेगा r3n फिर react करेगा लेकिन इस बार replace तो हो नहीं सकता क्योंकि हैस तो है नहीं तो r4nx quaternary ammonium salt बना देगा ठीक है next है write the reaction which is used for ascent of amine series or to synthesize amine containing carbon one carbon less than amide दिको ascent का मतलब होता है अब जिस amine से start करोगे and आपको amine में ही करना लेकिन एक carbon जादा ये करने के लिए देखो सबसे पहले अपन मिथन amine की HNO2 के साथ reaction कराएंगे अब ही अपने देखा था alcohol बनता है alcohol बन गया फिर उसकी PCL5, SOCL2, PCL3 किसी के साथ भी करवा के उसे chloride में बदल दो ये chloro-methan हो गया फिर KCN के साथ reaction करवाएंगे तो CS3CN बन जाएगा और फिर साइनाइड का देखो जैसे ही KCN जुड़ता है तो carbon extra हो गया एक carbon ये एक और carbon आगया अब इसका reduction करा देंगे तो दो hydrogen इदर दो hydrogen इदर लग जाएगा CS3C2NH इथन amine बन जाएगा अगर आप इदर दो carbon का लेते ती हैं तीन carbon का बन जाता और next है कि synthesized amine containing one carbon less than amide मतला amide में जितने carbon हो उससे एक कम carbon का बनाना है तो ऐसी कौन सी होती है Hoffman bromide ठीक है next है अपने 2017 का question है compound A is an aromatic amine वो एक aromatic amine है उसकी reaction करानी है NaNO2 और HCl मतलो तो HNO2 वाली reaction है अपना अभी की ती benzen diagenium chloride बनेगा लिखावा compound B form होता है तो compound A तो aniline हो गया HNO2 के साथ रेक करके benzen diagenium chloride बना देगा यह compound B हो गया आगे चलते हैं compound B react with HbF4 और then obtain produce on further heating in presence of NaNO2 और Cu form compound C तो देखो HbF4 के साथ reaction कराएंगे तो एक बार अपन को H और Cl निकल जाएगा यह इदर जुड़ जाएगा उसके बाद NaNO2 और Cu के साथ reaction करवाएंगे तो देखो N2 निकल जाएगा NaBF4 के साथ निकल जाएगा और NaO2 इदर जुड़ जाएगा बुले तो नाइट्रो बेंजीन बन जाएगा ठीक है और लास्ट है कि जब इस नाइट्रो बेंजीन को SNCL SN PLUS HCL के साथ करवाते तो वापस compound A बन जाता बुले तो वापस aniline बन जाएगा और बिस तिंगे यहा amine जो होता है ammonia से ज्यादा वह क्या होता है basic concept में बता चुका हूं यहां पर आर था ऐसे करके समझाए ता भी CS3 लिख देंगे इसलिए मैं वापस लिखा कि एक्जाम में ऐसे थोड़ा बहुत चंजे जाए तो आप देखो यहां आर करके मैंने समझाए था यहां का तो वह क और के वज़ के साथ कौन सी होती है hopmine bromide degradation फि CHCL3 यह तो पहला ही कोशन था वो का वही वापस आ गया और है regionatic structure यूरिया यह अभी अपने syllabus में नहीं है यूरिया का और यह वाले कोशन तो अपन पहले ही समझ चुके है नेक्स्ट है नाइट्रो बेंजीन की SNHCL के साथ अभ इस structure की बात कर रहा था मैं यह एनिलीन का regionatic structure है इसमें आप देख पा रहे हैं यह lawn pair जो है regionance में काम आ रहा है और nitrogen पे lawn pair की जगा प्लस चार्ज आ गया तो कम availability हो जाएगी lawn pair की इसलिए एनिलीन के regionatic structure से अपने एक चीज क्या सकते है कि एनिलीन कम basic होगा ammonia से ठीक है अलंकि इस वाले question में सिफ regionatic structure बनाना है मैंने आपको उपर बोला था कि अगर एनिलीन का है तो आप कारण के साथ regionatic structure भी बनाए नेक्स्ट है arrange the following compound in increasing order of their basicity basicity के हिसाब से arrange करना है तो देखो हो जाएगा ammonia हो जाएगा ठीक है इसका sequence यह CS3 जब R की जगा CS3 हो तो यह sequence है R की जगा जब C2H5 होता है तो भी भी आपका sequence थोड़ा अगे पीछे होगा आपकी book में दे रखा आप वो भी याद कर ले दोनों बहुत ही important है ठीक है next है amine are more basic than aniline अभी बता है मैंने amine amine बो हो जाएगा lawn pair जबकि aniline के case में regionance हो जाएगा regionance से क्या होता है less available हो जाएगे ठीक है बोर्ड एक्जाम 2019 कार्भी लैमाइन reaction लिख चुक है अपन identify a and b a और b identify करने अब देखो a और b कैसे identify करेंगे c6 h5 n2 cl बोले तो benzyne diagenium chloride इसकी copper और na no2 के साथ reaction करेंगे तो क्या बनेगा nitrogen बन जाएगा और फिर उसकी sn hcl के साथ reaction करेंगे तो reduction होता है यह अपने कर रखा है aniline बन जाएगा next है इसके अलावा देखो और कहीं पे कु reactions दे रखी थी उन पे थे तो मैंने हटा दिये अलंकि एक आदे ही हैं लेकिन हटा दी next है alkyd amine more basic than ammonia कर चुके हैं और second question है nitrobenzine की इसके साथ अभी अपने की ती amine बनता है na no2 के साथ benzine diagenium chloride कोई किती बार repeat हो रही reactions next है aniline is less basic than ammonia same है aniline के case में regionance होता है जिससे कम available हो जा ब्रोमीन फोर केंच तो कौन सी हो जाएगी है hoffman bromide और फिर carbylamine reaction यह तीसरी बार हो गई लगाता है जैसे के जैसे next है carbylamine देखो फिर आ गई तो मैंने वापस नहीं लिखी है फिर है what happened when यह वाला question जो है इससे एजो बेंजीन बनता है पर यह अभी अपन सेलेबस में न क्लोराइड और फिनॉल की कप्लिंग reaction अभी उपर एक पी वाई क्यू में लिख वाई थी और यह एनिलीन के साथ और इससे यलो कलर की डाई बनती है उससे औरेंज कलर की बनती थी next है the I mean having lowest PKB अब lowest का क्या मतलब है lowest PKB उसका होगा देखो अगर के बी पूस्ता तब तो देखो के बी जो होता है वो basic order के साथ साथ जिसका basicity ज़्यादा उसका के बी भी ज़्यादा लेकिन PKB उल्टे चलते है lowest PKB उसका आएगा जो सबसे ज़्यादा basic होगा तो यहां रखा है यह सब दे रखा है मैंने यह sequence लिख दिया देखो यह सब का इसके साथ aniline भी जोड़ दिया aniline aromatic होता तो सबसे कम basic उससे ज्यादा ammonia फिर three degree फिर one degree और फिर two degree तो सबसे ज्यादा basic कौन सा है two degree इसका मतलब सबसे कम PKB किसका आएगा इसका ही आएगा ठीक है और दे write the hybridization in nitrogen in amine तो sp3 hybridization होता है next draw pyramidal shape of trimethyl amine यह वाला diagram मैं अपनी बुक में दे रखा है यह वाला diagram हो गया उससे अगला आईसो साइनाइट टेस्ट यही है कार्बिल amine इसमें मैं थियोरी भी लिख दिया है कि aliphatic और aromatic amine जो होता है हिटिंग करने पर आईसो साइनाइट बनात होती है secondary or tertiary amine यह देते नहीं है यह सिफ primary amine देते हैं तो उसके identification के लिए इस्तमाल कर सकते है बूर्ड एक्जाम 2023 एको पहला कुशन है benzene diogenium chloride का formula अराम से लिख देंगे दूसरा हाफ्माइन bromide degradation यह देखो फिर आ गई यह लिख देंगे और ट्राइ मिथाइल एमीन जो है पीवाई-क्यो में भी बोला और अभी भी बोला हो देखो आल्मस सारे कोशन कवर हो गहेğैं सिhr पीवाई-क्यों से इसलिए आप पीवाई-क्यों को अच्छे से के जीए ठीक है तो मिलते हैं अगले चैप्टर के वीडियो में तब तक आप सब लोग खुब सार हाड वर की खुब खुश रहिए खुब मस रहिए थैंक यू फॉर वाचिंग